असलाम एकूम आज हम पढ़ेंगे ता होर्स नेक्स्ट हाफ ऐसे अ होर्स विद अ गुट पैडिग्री अ होर्स एक गोड़ा विद अ गुट एक अच्छी के साथ पैडिग्री नसल या शजरा इस कंसीडर समझा जाता है मोर वैलियेबल जैदा बेश कदर एक अच्छा शज़रा रखने वाला गोड़ा एक अच्छी नसल रखने वाला गोड़ा जैदा बेश कदर समझा जाता है अर्वी नसल के अर्वी नसल के और वेरि पॉपलर बहुत मखबूल हैं अमंग दे होर्स लवर्स गोडों से मुहबत करने वालों के दर्मिया गोडों से मुहबबत करने वालों में अर्वी नसल के गोडों बहुत मकबूल हैं These days, इन दिनों horses are used mostly for horse races and polo horses are used, गोडों इस्तमाल किये जाते हैं mostly जड़ा तर for horse races, गर्दोडों के लिए and polo और polo के लिए इन दिनों गोडों को जैदा तर गर्दोडू और पोलो के लिए इस्तमाल किया जाता है A horse with a good pedigree is considered more valuable The horses of Arabian breed are very popular among the horse lovers These days, horses are used mostly for horse races and polo First meaning is pedigree, शजज़ा, नसल, valuable, बेशकदर, Arabian breed, अर्बी नसल, mostly, जैदातर, horse races, गर्दोडू डाइरी है The horse Next half essay Learn plus write